आपके लिए एक महत्वपूर्ण वीडियो मैं लेके आ रहा हूँ और इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारा बेनिफिट्स होने वाला है। अगर आप क्रेडिट कार्ड धारक हैं तो आप मान के चलिए कि आपका बहुत सारा बेनिफिट्स होने वाला है। सबसे पहले आ, इस एप्लीकेशन के माध्यम से आपको आ, इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप क्रेडिट कार्ड के बिल वगैरह चेक कर सकते हैं, अनबिल्ड बिल्ड स्टेटमेंट वगैरह देख सकते हैं। आप इसका पूरा हिस्ट्री, क्रेडिट कार्ड के हिस्ट्री वगैरह आप चेक कर सकते हैं। आप बिल पेमेंट अगर आप करते हैं, अगर आप बिल पेमेंट करते हैं क्रेडिट कार्ड का तो आप इसको cashback मिलते हैं। माने प्रत्येक बिल पेमेंट करने पर आपको प्रत्येक बार आपको cashback मिलता है। इसके साथ साथ आप बैंक अकाउंट इसमें ऐड कर सकते हैं, उसकी हिस्ट्री वगैरह निकाल सकते हैं, सिविल उसके पूरे बैंक अकाउंट के डिटेल्स वगैरह चेक कर सकते हैं, स्टेटमेंट वगैरह चेक कर सकते हैं। साथ में आप मैंने बहुत जितने भी आपके पास अकाउंट हो सब आप इसमें ऐड कर सकते हैं और इस अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ सिविल स्कोर भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला। मैं Rohit Kumar Vishwakarma, let's start start करते हैं। सबसे पहले नंबर आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको क्रेड एप्लीकेशन क्रेड एप्लीकेशन आप सर्च करना पड़ेगा। ये आपका ऐसा आइकॉन के साथ एक ऐसा इंटरफेस ओपन होता है। मैंने इसको मैं पहले से यूज करता हूँ, इसलिए सारे यूजेस करने के बाद, सारा डिटेल्स यूजेस करने के बाद मैं आपको इसके बारे में जानकारी दे रहा हूँ। तो मैं ये मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा हूँ और यूजेस करता हूँ। तो इसके साथ ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको एक ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। ये मैंने फिंगरप्रिंट डाल कर रखा है। आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस होगा। जब आप होम में जाएंगे तो आपके सामने ये बहुत सारे जो ऑफर्स वगैरह है आपको ऐसे शो होंगे और इसमें क्रेडिट कार्ड्स वगैरह भी आपको दिखेंगे, एक्टिव और इनएक्टिव वगैरह। इसके बाद से कार्ड में अगर आप जाते हैं तो अगर कार्ड में जाते हैं तो ये आपके जितने भी कार्ड्स वगैरह होंगे आप यहाँ पर नज़र आएंगे। ऐसे जितने भी आपके कार्ड्स होंगे, क्रेडिट कार्ड्स होंगे, सब यहाँ पर नज़र आएंगे। तो इसके ये ये तभी नज़र आएंगे जब आपको अब यहाँ पर ऐड कार्ड में आपको जाना पड़ेगा। ऐड कार्ड में जाने के बाद यहाँ पर आपका जो सोलह नंबर का जो डिजिट होता है कार्ड का, यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। डालने के बाद यहाँ पर प्रोसेस करना पड़ेगा।
जब आप प्रोसीड करेंगे तो आपका ये इस प्रकार से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जैसे ये कार्ड मेरा इसमें शो कर रहा है, ऐसे आपका कार्ड शो करने लगेगा। तो जितने भी आपके कार्ड होंगे आप ऐड कार्ड में जाके इन्फॉर्मेशन सोलह डिजिट डालेंगे और प्रोसीड करेंगे तो ऐसा आपका कार्ड शो होने लगेगा। इसके साथ वो कार्ड के अनबिल्ड अनबिल्ड जो भी अमाउंट है वो यहाँ पर आपको शो होने लगेंगे। साथ में जो मैक्स है इसमें रेंट, इसके द्वारा आप रेंट पे कर सकते हैं और एजुकेशन जो फीस है उसको भी पे कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड के द्वारा। ये बेनिफिट्स वगैरह इसमें आप दे सकते हैं, ऑफर और बेनिफिट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जैसे अमेजॉन, स्विगी, जोमेटो, बहुत सारे इसमें इनके साथ टाई अप है, वो सारी चीज़ें के बेनिफिट्स आप ले सकते हैं। फिर उसके बाद से मैनेज के कार्ड का मैनेज कर भी कर सकते हैं। अगर यहाँ पर जाएंगे पेमेंट हिस्ट्री में तो पेमेंट जो जो भी आपके कार्ड इसमें आपने ऐड किए हैं तो उसकी पूरे हिस्ट्री वगैरह आप देख सकते हैं कि भाई उसकी ये पूरा उसकी पूरी हिस्ट्री वगैरह देख सकते हैं। ठीक, उसके जितने भी कार्ड होंगे। इसके साथ साथ इसके साथ साथ आपको जैसे हिस्टोरिकल स्टेटमेंट देखना है तो आपका इसी प्रकार से किस महीने का आपको देखना है तो इस स्टेटमेंट वगैरह देख सकते हैं। इसके साथ साथ अचीव कार्ड, जो भी आपके कार्ड आपने इसमें अचीव किया है मतलब ऐड किया है वो सारे शो होंगे। इसके बाद से यहाँ पर टॉक अस, मतलब अगर बात बात करनी हो अगर ये यहाँ पर तो उसके माध्यम से आप बात कर सकते हैं। इसके इसके साथ साथ कॉल बैंक कस्टमर केयर, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जैसे कार्ड शो होंगे तो कार्ड के यहाँ पर ऐसे एरो पर क्लिक करेंगे तो जो क्रेडिट कार्ड के जो अवेलेबल लिमिट है अवेलेबल, तो वो ऐसे आ, मतलब आप यहाँ पर एक हेल्पलाइन नंबर आएगा जिसको आप कॉल लगाने के बाद आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर लास्ट टेन ट्रांजैक्शन की जानकारी ले सकते हैं, डिस्प्यूट बैंक हिडन चार्जेस वगैरह के यहाँ पर ले सकते हैं, क्या क्या जुड़े हैं नहीं जुड़े हैं। अपग्रेड your card, अब कार्ड को अपग्रेड करने के लिए, increase your credit limit, fraud transaction, cancel this card, payment related inquiry, query about reward point, changing pin और अदर इन्फॉर्मेशन के लिए भी आपको यहाँ पे एक हेल्पलाइन नंबर मिलेगा। आप यहाँ पर कॉल पर क्लिक करेंगे, वहाँ पर कॉल जाने लगेगी। तो इस प्रकार से आप किसी भी प्रकार के असुविधा अगर होती है उस कार्ड से संबंधित तो आप वहाँ पर कॉल लगा के आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके बाद से आते हैं बी सेंटर में, यहाँ पर बहुत सारे फंक्शन दिए हैं। तो इसको हम मैंने पार्ट टू वीडियो में हम आपको सारी इसकी इन्फॉर्मेशन देंगे कि जो आप क्रेडिट कार्ड के द्वारा जो बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो इसके द्वारा आप पे कर सकते हैं, रेंट पे कर सकते हैं, बैंक अकाउंट वगैरह, कार्ड बने, बहुत सारी जो है जो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। इसके बाद यहाँ पर मनी में क्लिक करते हैं, यहाँ पर ऐड, यहाँ पर दो चीज़ शो हो रहा है, अकाउंट और क्रेडिट स्कोर। तो यहाँ पर अकाउंट में क्या है, आप ऐड अकाउंट में जाएंगे तो आपका जिस आ, से संबंधित आपका अकाउंट एस बी आई चाहे आई सी आई जिससे भी संबंधित जो आपका अकाउंट होता है तो वो यहाँ पर आप एस बी आई ऐसे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद वो सारे जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा, मोबाइल नंबर होगा तो उसी मोबाइल नंबर से आपने जो मोबाइल में आपने डाला होगा, जो मोबाइल नंबर आपके बैंक से अटैच होगा, तो यहाँ पर सारी चीज़ें वेरिफिकेशन करके और यहाँ पर आपका अकाउंट शो होने लगेगा, प्रोसेस करेगा और प्रोसेस करने के बाद यहाँ पर शो होने लगेगा और डन हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर अपना अकाउंट डिटेल्स वगैरह जोड़ के और सारी अपना अकाउंट ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप फ़ोनपे में आप ऐड करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आते हैं क्रेडिट स्कोर आता है। क्रेडिट स्कोर में आप यहाँ पर अपना जो क्रेडिट स्कोर्स यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे मेरा 744 क्रेडिट स्कोर बता रहा है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद से रिपोर्ट वगैरह अगर आपको देखनी है कि सिविल स्कोर से संबंधित आपको पूरे रिपोर्ट से देखनी है तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलेगा और सारी इन्फॉर्मेशन ऐसा यहाँ पर क्या है कि जितने भी आपके एक्टिविटीज़ बैंक से लेन देन हो, क्रेडिट कार्ड से लेन देन हो, वो सारी यहाँ पर शो करने लगेगा कि आपका वन टाइम पेमेंट का आ, कैसा है, माने excellence, good, very good, excellent है, कि क्रेडिट यूटिलाइजेशन का गुड, वेरी गुड, एक्सीलेंट है, कैसा है, क्रेडिट, क्रेडिट एज कैसा है, आपका न्यू क्रेडिट अकाउंट कितने हैं, क्रेडिट मैक्सिमम कैसा है, तो वो सारे जो यहाँ पर जो रिव्यू है आपका कैसा बैंक से आपका संबंध है वो यहाँ पर सब शो करने लगेगा। तो इस कार्ड के माध्यम से आप बहुत सारी चीज़ें ऐसा ले सकते हैं। अच्छा, अब बात रही जैसे, अरे अब देखिए मैंने चेक किया तो ये, ये जो मेरा स्कोर से गिर गया। आप देख सकते हैं कि मेरा 744 था और मेरे क्रेडिट स्कोर यहाँ पर गिर गया। तो ये भी बड़ी समस्या है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए मेरा क्रेडिट स्कोर ही गिर गया। अच्छा, इसके आपको जितनी बार अगर आप चेक करते हैं, जितनी बार आप चेक करते हैं, बार बार चेक करते हैं तो आपका क्रेडिट स्कोर गिर जाता है। और यहाँ पर मैंने कई बार चेक किया था, उसकी वजह से यहाँ पर क्रेडिट स्कोर गिर गया है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो भी आपका बिल अमाउंट वगैरह, जैसे कार्ड से कार्ड है, कार्ड का अगर पेमेंट वगैरह करना है, जैसे मेरा जो ये आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है, इसको हम पेमेंट करने जाते हैं तो ये ऐसा पेमेंट करेंगे, यहाँ आपके सामने ऐसा ओपन होगा, इंटरफेस ओपन होगा। इसके बाद से ये कुछ प्रोसेस टाइम लेगा, आप किससे इसका पेमेंट करना चाहते हैं आप वो बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे, प्रोसेस टू पे में आप क्लिक कर देंगे। उस अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो मैंने क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट किया है तो यहाँ पर पाँच रुपया मेरे को cashback मिला है। तो इस प्रकार से प्रत्येक क्रेडिट कार्ड के बिल पेमेंट पे आपको कुछ ना कुछ cashback मिलता रहेगा। पाँच रुपये से लेके पचास रुपये तक आपका प्रत्येक क्रेडिट कार्ड के बिल पेमेंट पर आपको मिलता रहेगा। करके आ, अपने दोस्तों को रेफ़र करके भी पैसा अर्न कर सकते हैं। ऐसा आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में आ, आपको इस क्रेडिट कार्ड के लिंक को मैं शेयर कर रहा हूँ। आप इसे लिंक को क्लिक करके आप प्ले क्लिक करके आप सीधे क्रेडिट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको सारा आपको क्रेडिट कार्ड कैसे क्रेडिट कार्ड आपको कैसे ऐड करना है और कैसे बैंक अकाउंट उसमें ऐड करना, मैंने आपको समझा दिया, वैसे आप ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद आपको क्रेडिट कार्ड का बिल आप इसके द्वारा जैसे पे करेंगे तो आपको cashback तो मिलेगा ही। देखिए इससे इसलिए ये एक सेफ एंड सिक्योर ऐप है, सेफ एंड सिक्योर ऐप है। इसके ब्रांड एम्बेसडर अनिल कुमार है, अनिल कपूर है, सॉरी अनिल कपूर है, और ये ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। और इतना ही नहीं, आप किसी भी अन्य जैसे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के द्वारा अगर क्रेडिट कार्ड का बिल पे करते हैं तो आपको कुछ भी रुपया नहीं मिलता है। किंतु अगर क्रेडिट एप्लीकेशन के द्वारा अगर आप बिल पेमेंट करते हैं तो आपको कुछ ना कुछ cashback मिलता है। तो ये कुछ कुछ भी ना मिलने से अच्छा है कि कुछ तो कुछ मिल रहा है। साथ में इसमें ऑफर्स वगैरह भी मिल रहे हैं, बहुत सारी इसमें फैसिलिटीज़ भी मिल रही है जो अदर चीज़ में नहीं मिलते हैं। इसके साथ ही आप इसमें दोस्तों को जैसे आप इस एप्लीकेशन का जो क्रेडिट कार्ड का फर्स्ट पेमेंट करते हैं, अगर मेरे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसको क्लिक करके और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप क्रेडिट कार्ड का ऐड करते हैं और बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करते हैं और उसका फर्स्ट पेमेंट करते हैं क्रेडिट कार्ड का, तो आपको सौ रुपया से ढाई सौ रुपया तक आपको cashback मिल जाएगा। तो मिलते हैं इसके पार्ट टू वीडियो में। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।